Welcome back to Vahan official. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Detailed Comparison करने जा रहे हैं मारुति सुजुकी Brezza के LXI और VXI variant के बीच में, जहां पर आपको इन दोनों ही कार्स के बीच में करीब 22 features का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। बात करें अगर हम प्राइस डिफरेंस की तो Ex-Showroom कॉस्ट पर आपको करीब एक लाख छह हजार रुपए का डिफरेंस भी देखने को मिलता है। तो Detailed Comparison को जानने के लिए इस वीडियो का एंड तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Vahan Official को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोनों के बीच सबसे पहला डिफरेंस आता है हेडलैम्प्स का, जहां पर आपको Brezza के VXI variant के अंदर dual chamber type LED projector headlamps दिए जाते हैं, जबकि Brezza के LXi variant के अंदर आपको ये हेलोजन प्रोजेक्टर टाइप के ही दिए गए हैं। दूसरा डिफरेंस है DRL और फ्रंट टर्न इंडिकेटर का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको हेडलैम्प यूनिट के अंदर ही integrated type LED day time running lamps दिए जाते हैं, जो कि work as a turn indicator भी करते हैं, जबकि Brezza के LXi variant के अंदर आपको DRLs नहीं मिलते। यहाँ पर आपको DRLs की जगह पर लाइट गाइड दी जाती है और साथ ही टर्न इंडिकेटर आपको LXi variant के अंदर फ्रंट बम्पर्स पर मिलता है। तीसरा डिफरेंस है आउटसाइड रियर व्यू मिरर्स का। तो दोनों ही वेरिएंट्स के अंदर आपको outside rear view mirror body colour के दिए जाते हैं, लेकिन Brezza के VXI variant के अंदर आप इनको इलेक्ट्रिकली एडजस्ट के साथ साथ इलेक्ट्रिकली फोल्ड भी कर सकते हैं, जबकि Brezza के LXi variant के अंदर आप सिर्फ इसको इलेक्ट्रिकली एडजस्ट ही कर पाएंगे। चौथा डिफरेंस है व्हील कवर्स का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको सिल्वर कलर के फुल व्हील कवर्स दिए जाते हैं, जबकि Brezza के LXi variant के अंदर आपको सेंटर में एक व्हील कैप मिलती है। पांचवा डिफरेंस है दोनों की कीज का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको स्मार्ट कीज दी जाती हैं, जबकि Brezza के LXi variant के अंदर आपको नॉर्मल रिमोट की ही मिलती है और इन दोनों ही कीज के ऊपर आपको लॉक एंड अनलॉक के बटन्स भी देखने को मिल जाएंगे। छठा डिफरेंस है इग्निशन ऑन फंक्शन का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको इग्निशन ऑन करने के लिए इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन दिया जाता है, जबकि Brezza के LXi variant के अंदर आपको की स्टार्ट फंक्शन ही मिलता है। सातवां डिफरेंस है रूफ रेल्स का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको रूफ के ऊपर रूफ रेल्स मिलती हैं, जो कि ब्लैक कलर के अंदर आपको दी गई है, जबकि Brezza के LXi variant के अंदर आपको रूफ रेल्स नहीं मिलती। आठवां डिफरेंस है रियर डिफॉगर का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको इलेक्ट्रिक रियर डिफॉगर यानी कि डिमिस्टर भी दिया जाता है, जबकि Brezza के LXi variant के अंदर आपको ये नहीं मिलता। नवा डिफरेंस है स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो के कंट्रोल्स दिए जाते हैं, जो कि आपको स्टीयरिंग के लेफ्ट साइड में इसके बटन मिल जाएंगे, जबकि Brezza के LXi variant के अंदर आपको कोई भी स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल नहीं मिलता।
दसवां डिफरेंस है एयर कंडीशनिंग सिस्टम का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको ऑटोमेटिक टाइप क्लाइमेट कंट्रोल दिया जाता है, जो कि Brezza के LXI variant के अंदर आपको मैनुअल AC विद हीटर के साथ ही मिलता है। ग्यारहवां डिफरेंस है रियर सीट के हेड रेस्ट का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको रियर सीट पर हेड रेस्ट दिया जाता है, जो कि एडजस्टेबल टाइप का आपको मिलता है, जबकि Brezza के LXI variant के अंदर आपको रियर सीट पर हेड रेस्ट नहीं मिलता। बारहवां डिफरेंस है डोर आर्म रेस्ट का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको door arm rest fabric insert के साथ दिया जाता है, जबकि Brezza के LXI variant के अंदर ये हार्ड प्लास्टिक में ही आपको मिलता है। तेरहवां डिफरेंस है बी पिलर का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको बी पिलर ब्लैकआउट मिलता है, जबकि Brezza के LXI variant के अंदर आपको ये बॉडी कलर के दिए जाते हैं। चौदहवां डिफरेंस है वैनिटी मिरर का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको को ड्राइवर साइड सनवाइजर के अंदर वैनिटी मिरर दिया गया है, जो कि Brezza के LXI variant के अंदर आपको नहीं दिया गया। पंद्रहवां डिफरेंस है ग्लोब बॉक्स का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको ट्विन ग्लोब बॉक्स दिए जाते हैं, जो कि नॉर्मल टाइप के ही आपको मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको लोअर ग्लोब बॉक्स के अंदर इल्यूमिनेशन भी मिल जाती है, जबकि Brezza के LXI variant के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ सिंगल ग्लोब बॉक्स ही दिया गया है, जो कि आपको लोअर ग्लोब बॉक्स मिलता है और यहाँ पर आपको इल्यूमिनेशन वगैरह नहीं मिलती। सोलहवां डिफरेंस है टेल गेट ओपन सिस्टम का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको टेल गेट ओपन करने के लिए बूट के ऊपर एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टाइप बटन मिलता है, साथ में उसके आपको रिक्वेस्ट स्विच भी मिल जाएगा। यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन से तो आप बूट को बहुत ही इजीली एक्सेस कर ही लेंगे, इसके साथ में आपको दूसरा जो बटन मिलता है वो रिक्वेस्ट स्विच, इसकी हेल्प से आप कार को लॉक भी कर सकते हैं। जबकि Brezza के LXI variant के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टाइप का ही बटन यहाँ पर अवेलेबल कराया गया है। इन सभी features के अलावा Brezza के VXI variant के अंदर आपको ड्राइवर साइड सीट के पीछे एक लगेज हुक भी मिल जाता है, जिसके ऊपर आप मैक्सिमम तीन किलो तक वेट भी कैरी कर सकते हैं। साथ ही driver and co driver side seat के पीछे आपको मैप पॉकेट्स भी दी जाती हैं। उन्नीसवां डिफरेंस है इल्यूमिनेशन का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको फ्रंट फुटवेल पर और ग्लोब बॉक्स लोअर वाले ग्लोब बॉक्स के अंदर भी इल्यूमिनेशन देखने को मिल जाती है, जो कि Brezza के LXI variant के अंदर आपको नहीं दी गई। बीसवां डिफरेंस है गियर शिफ्ट लीवर का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको गियर शिफ्ट लीवर पर क्रोम का भी इंसर्ट देखने को मिलता है, जो कि LXI variant के अंदर आपको ब्लैक टाइप का ही दिया गया है। इक्कीसवां डिफरेंस है कलर्स के ऑप्शन का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको टोटल सिक्स कलर्स के ऑप्शन दिए जाते हैं, जबकि Brezza के LXI variant के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ फाइव कलर्स का ही ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर जो मिसिंग कलर है वो है रेड, यानी कि Brezza के LXI variant के अंदर आपको सिजलिंग रेड कलर नहीं मिलता। इसके अलावा बाकी सभी कलर आपको सेम ही मिलते हैं और बाकी सभी कलर्स की डिटेल्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मिल जाएगी। और बाईसवां और लास्ट डिफरेंस है ट्रांसमिशन के ऑप्शन का। तो Brezza के VXI variant के अंदर आपको ट्रांसमिशन में मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही प्रकार के ट्रांसमिशंस को चूज करने का ऑप्शन दिया जाता है, जबकि Brezza के lxi variant के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन ही ऑफर किया जाता है। दोस्तों जल्दी हम आप Brezza के vxi manual और ऑटोमेटिक का भी वीडियो लेकर के आने वाले हैं, तो अगर आप वो वीडियो भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे playlist पर विजिट कर कर भी देख सकते हैं। और अब बात करते हैं इन दोनों के प्राइस की। तो Brezza का lxi variant आपको 7,51,500 रुपीज़ के Ex-Showroom कॉस्ट पर मिलता है और ये On-Road cost Delhi with mandatory charges आपको करीब 8,49,000 रुपीज़ तक जाता है, जबकि Brezza का vxi variant आपको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ 8,57,500 रुपीज़ के Ex-Showroom कॉस्ट पर मिलता है और ये भी On-Road cost Delhi with mandatory charges आपको करीब 9,66,000 रुपीज़ तक जाता है। डिफरेंस की अगर हम बात करें तो Ex-Showroom कॉस्ट पर आपको 1,06,000 रुपीज़ का और On-Road कॉस्ट पर आपको करीब 1,70,000 रुपीज़ का डिफरेंस देखने को भी मिल जाता है। तो दोस्तों ये था कंप्लीट डिफरेंस इन दोनों ही वेरिएंट्स के बीच में। इसके अलावा दोनों ही वेरिएंट्स के अंदर आपको बाकी सभी features सिमिलर ही दिए जाते हैं, जैसे कि दोनों ही वेरिएंट्स के अंदर आपको डुअल डिन का मैनुअल म्यूजिक सिस्टम दिया गया है, जो कि ऑक्स, यूएसबी और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आपको मिल जाता है। साथ ही चारों स्पीकर जो कि चारों डोर्स पर मिलते हैं, चारों power windows, remote centre locking, dual front airbag, ABS with EBD, reverse parking sensor, speed alert system जैसे बहुत सारे अदर features भी आपको यहाँ पर सिमिलर ही दिए गए हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जल्द लौटेंगे ऐसी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।